रेडियेटर कूलिंग फैन का एक्ट्व टेस्ट करने के लिए सबसे पहले हम रेडियेटर कूलिंग फैन एक्ट्व टेस्ट में जाएंगे सर्विस मैनवल में इंजन में जाएंगे इंजन में जाने के बाद कूलिंग सिस्टम में जाएंगे जैसे कि यहां मैं देख सकते हूं यह हमारा cooling system है cooling system में आनेक बाद k12m में आएंगे k12m में आपको आना है radiator cooling fan system check में radiator cooling fan system check पे मैं klick कर दूंगा यह वाला circuit खुल कर आजाएगा अब यहां पर नीचे आएंगे अब यहां पर आप देख सकते हैं radiator cooling fan low speed operation check तो यह operation करने के लिए मैं यहाँ पर page 1F30 दिख रहा है आपको यहाँ पर click करूँगा यहाँ पर देख सकते हैं आप radiator cooling fan assembly on vehicle inspection आ गया है यानि SDT को आपको गाड़ी से connect करना है और active test करना है मैंने SDT को गाड़ी से connect कर दिया है vehicle health में आप engine को select कर लेंगे engine को select करने के बाद active test में जाएंगे active test में आपको radiator fan select करना है ठीक है engine में जाना है engine select कर लेना engine select करने के बाद active test में आएंगे active test में आपको radiator fan select करना है radiator fan select करने के बाद start दबाएंगे जब आप start पर click करेंगे तो यहाँ पर ok पर click करना है OK पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर यह Execute वाला बटन आ जाएगा Execute पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपकी Command Value अभी Off है यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी इस वक्त Off है यहाँ पर यह Highlighted बटन है इस बटन पर जब आप क्लिक करेंगे तो सबसे पहले Command Value लो पर जाएगी यानि Radiator Fan आपका Low Speed पर चलना चाहिए अगर लो पर चल रहा है तो Judgment Good है फिर उसके बाद High पर भी चला कर देखना है अगर High पर भी Perfect चल रहा है तो अब आपका Radiator Fan on Vehicle Inspection सही है यदि आपका Low पर नहीं चल रहा है और High पर भी नहीं चल रहा है तो Option आपका Bad आएगा उसके बाद हम यहां से इसको Return करेंगे पहले Low पर लेकर आएगे फिर Off करेंगे और यहां से End कर देंगे